हेलो दोस्तों, तो आज हम एनसीईआरटी एक्सरसाइज 6.2 सॉल्व करने वाले हैं, ठीक है। और ये न्यूमेरिकल है, लेकिन न्यूमेरिकल किसके ऊपर बेस्ड है उसके कॉन्सेप्ट को अपन सबसे पहले समझ लेते हैं, उसके बाद एक्सरसाइज की तरफ मूव करेंगे, ठीक है। अगर हम इसके प्रीवियस लेक्चर की बात करें, इसके पहले वाले लेक्चर की बात करें, तो उसमें हमने इसका Theorem देखा था और उसको प्रूफ किया था। और 6.2 से पहले जो कुछ एग्जाम्पल्स थे उन एग्जाम्पल को भी हमने देखा था और समझा था इस चैप्टर के बेसिक को, ठीक है। अगर वो एग्जाम्पल आपको समझ में आ गए हैं तो एक्सरसाइज करने में आपको काफ़ी हेल्पफुल मिलेगी, और अगर वो Theorem आपको याद है तो उस Theorem के बेस पे आप इन क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। तो उसी, अ, जो Theorem थी उसी Theorem को अपन, अ, थोड़े समय में देख लेते हैं, उसके बाद अपने एक्सरसाइज की तरफ मूव करते हैं, ठीक है। तो देखिए, अगर हम उस Theorem की बात करें तो Theorem के अंदर क्या था। Theorem के अंदर बोला गया था कि कोई Triangle है, कोई ये Triangle है, और इस Triangle में ये ए, बी और ये सी है। तो ये बोला गया था कि अगर इसके पैरेलल या तीनों में से किसी भी साइड के पैरेलल अगर एक लाइन ड्रॉ करते हैं, ये लाइन जो ए बी और ए सी को डी और ई पॉइंट पर कट करे, तो जो इनका रेशियो होता था, मतलब जो साइड का रेशियो होता था वो आपस में बराबर होता था, ठीक है। ये हमने देखा था। तो वही चीज़ हमें समझना है कि अगर ऐसा होता है, मतलब हमसे ये बोल दे कि D E parallel to B C है, अगर हमें ऐसा बोल दे कि D E parallel to B C है, तो फिर हम क्या लिख सकते हैं? तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं A B, sorry, A D upon D B. तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं A D upon D B is equals to A E upon E C. तो हम इसे लिख सकते हैं ए ई अपॉन ई सी। एक बात हो गई, ठीक है। अच्छा, और भी क्या लिख सकते हैं अगर ये पैरेलल बी सी के है तो, तो हम ये लिख सकते हैं कि A D upon A B, तो हम लिख सकते हैं A D upon A B is equals to A E upon A C. तो ये लिख सकते हैं ए ई अपॉन ए सी, ये लिख सकते हैं, ठीक है। अच्छा, एक और लिख सकते हैं, उसे भी आप ज़रा समझिए। हम यहाँ पे ऐसा भी लिख सकते हैं कि A B upon D B, तो हम ऐसा भी लिख सकते हैं A B upon D B is equals to A C upon E C, A C upon E C. तो हम ए सी अपॉन ई सी ये भी लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये बात आपको पहले ही समझ में आ चुकी है, बस उसका एक बार हमने, अ, थोड़े समय में उस चीज़ को फिर से आपको एक बार याद दिला दिया, मेमोराइज करा दिया। तो अगर D E parallel to B C है तो ये चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं, ठीक है। अच्छा, क्या ज़रूरी है कि ये बी सी के पैरेलल ही हो? बिल्कुल ज़रूरी नहीं है। ये जो अभी आपने देखा, अगर ऐसा होता तो ये बनेगा, लेकिन ऐसा भी तो हो सकता है कि एक थर्ड लाइन के पैरेलल ही तो करना है, तो हम ऐसे भी कर सकते हैं। लेकिन हाँ, हमें ये बोलना पड़ेगा कि अगर ये डी और ये ई है तो यहाँ पे इस बार D E parallel to B A होगा। मतलब अगर ये कंडीशन होती है कि जो डी ई है वो पैरेलल टू बी सी, चलिए ज़रा डी इधर कर देते हैं और ई इधर कर देते हैं, ई, तो जो डी ई है वो पैरेलल टू ए सी है। अगर ये देखने को मिलता है कि D E parallel to A C है तो क्या लिख सकते हैं? तो अगर ऐसा बोल देता है कि D E parallel to A C, तो आप लिख सकते हैं ऐसा कि C D upon D A, आप ये लिख सकते हैं कि C D upon D A is equals to फिर हो जाएगा सी ई अपॉन ई बी, तो सी ई अपॉन ई बी ऐसा लिख सकते हैं आप, ठीक है। अच्छा, दूसरा आप क्या लिख सकते हैं? दूसरा आप लिख सकते हैं कि C, C D upon C A, तो लिख सकते हैं C D upon C A is equals to C E upon E B, तो लिख सकते हैं C E upon, C E upon C B, तो आप ये भी लिख सकते हैं सी ई अपॉन सी बी, आप ये लिख सकते हैं। अच्छा, एक चीज़ और लिख सकते हैं यहाँ से, आप चाहें तो अभी हमने C D upon C E लिखा है, हम चाहें तो लिख सकते हैं C A upon A D, C A upon D A, तो हम लिख सकते हैं ऐसा कि C A upon D A is equals to C B upon E B, तो C B upon E B हम ये लिख सकते हैं, ठीक है। अब ऐसा भी हो सकता है, ये इसकी कंडीशन बन गई, ऐसा भी हो सकता है कि ये जो है ये पैरेलल कुछ इस तरीके से नहीं, ये कुछ इस तरीके से हो जाए, ठीक है। आप ये ले लीजिए डी और ये ले लीजिए ई। तो आप यहाँ पे फिर से बोल रहे हैं कि जो डी ई है वो इस बार पैरेलल है ए सी के, डी ई है वो पैरेलल है ए सी के। तो इस बार क्या बोलेंगे, बोलेंगे B D upon D A is equals to B E upon E C. आप ये बोल सकते हैं, पहले समझ गए ना आप। फिर आप बोल सकते हैं कि B A upon B D, B A upon B D is equals to B C upon B E, आप ये भी बोल सकते हैं। फिर आप क्या बोल सकते हैं कि B A upon D A is equals to B C upon B E, B C upon E C, आप ये बोल सकते हैं, ठीक है। तो ये, अ, कुछ पॉइंट्स थे, मतलब अगर हम पीछे वाले की बात करें तो पीछे वाले में यही पॉइंट्स हमें याद रखना था। और हमारा जो 6.2 एक्सरसाइज है वो इसी के ऊपर बेस्ड है, मतलब पूरा का पूरा जो न्यूमेरिकल या फिर, अ, प्रूविंग की बात करें तो सारी चीज़ें इन्हीं के ऊपर बेस्ड हैं, तो हमें इसे भी देखना होगा, ठीक है। चलिए अब हम एक्सरसाइज शुरू करते हैं 6.2। तो हम 6.2 देखने जा रहे हैं, एक्सरसाइज 6.2। इसमें फर्स्ट क्वेश्चन की हम बात करेंगे। तो फर्स्ट क्वेश्चन आप ज़रा देखिए बोर्ड स्क्रीन पे या बुक आपके पास है तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं। बोल रहा है कि फिगर 6.17, 6.17 में दो क्वेश्चन दिया गया है, फर्स्ट एंड सेकंड। उसमें बोल रहा है D E parallel to B C है, तो दो फोटो बनाई गई है, दोनों फोटो को हम बना लेते हैं, ठीक है। तो ये फोटो कुछ इस तरीके से बनाई गई है, ये आपका ऐसे और ये ऐसे, ये है, ये पहला फोटो आपका है, ठीक है। ये बोला है ए, यहाँ पे बी और ये आपका सी और ये आपका कुछ ऐसे, ये बोल रहा है कि ये डी है और ये ई है, ठीक है। अच्छा, इसमें ये बोला है कि ये 1.5 है, ये 1 है, ऐसा, ये 3 है, ठीक है। अब आगे क्या हमसे पूछ रहा है, हमसे पूछ रहा है फाइंड ई सी। फर्स्ट वाले में बोल रहा है कि ई सी फाइंड करिए, मतलब ये हमें बताना है, ठीक है। अभी हम बता रहे हैं। सेकंड की बात करें तो सेकंड आपको कुछ फोटो इस तरीके से, फिर ये, फिर आपका ये कुछ ऐसा फोटो बनाया गया है, ठीक है। यहाँ पे बोल रहा है कि ये ए है, ये बी है और ये सी है। फिर ये बोल रहा है कि ये जो है ये आपका डी और ये आपका है ई, ऐसा कुछ दिया गया है। फिर यहाँ पे ये बोल रहा है कि ये 1.8 सेंटीमीटर है, सॉरी यहाँ पे ये सब सेंटीमीटर में डाटा गिवन था तो हम सेंटीमीटर लिख लेते हैं। 1.1 सेंटीमीटर, 1.8 है और ये 5.4 सेंटीमीटर है। इसकी बात कर रहा है ये 7.2 सेंटीमीटर है। हमसे ये पूछ रहा है आपका सेकंड वाले में आप ए डी की वैल्यू बताइए, मतलब ये वैल्यू बताइए कितनी होगी। ये आपका सेकंड फोटो है, ठीक है। अच्छा चलिए इजी क्वेश्चन है, आप आसानी से कर सकते हैं। अगर हम इसमें बात करें कि ई सी कैसे निकलेगा, तो सबसे पहली बात तो ये है कि ये दे रखा है कि जो डी ई है, जो डी ई है वो पैरेलल है किसके, D E parallel to B C. जब D E parallel to B C होता है तो हमें एक चीज़ पता है कि A D upon D B, हम ये लिख सकते हैं A D upon D B is equals to A D upon D B is equals to A E upon E C. तो हम ये लिखेंगे ए ई अपॉन ई सी, हम ये लिख सकते हैं, ठीक है। अगर हम ए डी की बात करें तो 1.5 दिया है, तो आप रखिए 1.5 अपॉन डी बी की बात करें तो डी बी की वैल्यू 3 सेंटीमीटर है, आप 3 रखिए, is equals to A E की बात करें तो 1 दे रखा है तो आप 1 रखेंगे, is equals to E C की बात करें तो यही तो हमसे पूछा है, ठीक है। अच्छा देखिए डेढ़ वन पॉइंट फाइव टू ज़ा थ्री, अब इसका इसमें मल्टीप्लाई कर, अच्छा ये क्या लिखा गया है एक्चुअल में ये वन बाई टू है, तो आप इसे लिख सकते हैं ऐसे भी कि one by two is equals to one by E C, तो वन बाई ई सी इसका यहाँ मल्टीप्लाई कर दीजिए, इसका यहाँ कर दीजिए, तो E C into one is equals to two into one, two into one, तो ई सी की जो वैल्यू आएगी वो एक्चुअल में आएगी 2 सेंटीमीटर और यही हमारा आंसर होगा, ठीक है। तो इसका मतलब जो ई सी की वैल्यू आएगी वो आएगी 2 सेंटीमीटर के बराबर, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था। जरा आप सेकंड क्वेश्चन की बात करें, मतलब इसकी बात करें तो यहाँ पे भी बोला गया है कि जो डी ई है वो पैरेलल टू बी सी है, मतलब जो डी ई है पैरेलल टू बी सी है, तो हम यहाँ पे बोलेंगे A D upon D B, तो बोलेंगे A D upon D B is equals to A E upon E C.
तो ए ई अपॉन ई सी हम ये बोलेंगे, ठीक है। अब ए डी हमसे पूछा है तो ए डी को आप ऐसे ही रहने दीजिए, अपॉन डी बी की बात करें तो 7.2 दे रखा है, 7.2 is equals to A E की वैल्यू है 1.8, तो 1.8 अपॉन ई सी, ई सी की वैल्यू 5.4 है तो 5.4, ठीक है, ये हो गया। अब ज़रा यहाँ देखिए, पॉइंट से पॉइंट कैंसिल करिए, अब 18 थ्री ज़ा कितना होता है 54, ठीक। अब इसका इसमें मल्टी, अच्छा यहाँ पे आप क्या लिख सकते हैं, तो ज़रा ये थोड़ा सा स्पेस है, इस स्पेस का हम यूज़ करेंगे और वहीं पे हम अपना आंसर निकालेंगे। देखिए A D upon seven point two, तो आप लिखेंगे A D upon seven point two is equals to one by three, तो यहाँ पे क्या बचेगा वन बाई थ्री, अरे जब इसको कट करेंगे तो वन और ये नीचे थ्री, इसका इसमें मल्टीप्लाई करिए, इसका इसमें मल्टीप्लाई करिए, तो three into A D is equals to आ जाएगा seven point two into one, seven point two into one ये आ जाएगा। ये मल्टीप्लाई में इधर जाएगा तो डिवाइड होगा, तो ए डी की वैल्यू आ जाएगी सेवन पॉइंट टू बाई थ्री, ये आएगा। अब थ्री से कट करिए, थ्री टू जा सिक्स और थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो ए डी की वैल्यू जो आएगी वो आएगी 2.4 सेंटीमीटर, और यही हमारा क्या होगा, आंसर होगा, ठीक है। तो यहाँ से ए डी की जो वैल्यू आएगी वो आएगी 2.4 सेंटीमीटर के बराबर। क्लियर है। तो पहला क्वेश्चन हमारा सॉल्व हुआ और ये काफ़ी इजी क्वेश्चन था। अब हम इसके बाद सेकेंड क्वेश्चन की बात करेंगे, ठीक है। अच्छा, इसमें आपको कोई डाउट नहीं होना चाहिए क्योंकि क्वेश्चन इतना टफ तो है नहीं, क्वेश्चन इजी है। हाँ जी, तो आप सेकेंड क्वेश्चन को आप चाहें तो एक बार रीड कर लीजिए और देखिए सेकेंड क्वेश्चन क्या बोल रहा है हमसे। हाँ जी, चलिए अब देखते हैं यहाँ पे सेकेंड नंबर के क्वेश्चन को। देखिए क्या बोल रहा है हमसे। हमसे बोल रहा है, ये फोटो देखिए, बोल रहा है कि E and F are points on the side P Q and P R. E और एफ जो है वो पी क्यू और पी आर पर दो पॉइंट्स हैं respectively of a triangle P Q R. एक Triangle बनाया गया है P Q R.
तो हमसे ये बोल रहा है कि जैसे एक Triangle बनाया गया है, ये, ये गिवन है, ये है आपका पी क्यू आर, तो ये पी क्यू आर ऐसा बोला गया है। जरा हम पूरा पढ़ लें। For each of the following cases state whether E F parallel to Q R. ये हमसे बोल रहा है कि जो तीन क्वेश्चन दिए गए हैं, तीन इसमें पार्ट दिए गए हैं सेकंड क्वेश्चन के अंदर, उनमें से ये बताइए कि E F parallel to Q R किस केस में है। तो हमको बोला गया है कि इस Triangle में दो पॉइंट हैं, एक ई है और दूसरा एफ है। अच्छा, दोनों ऐसे हैं, ये ई और ये एफ है। हमें ये बताना है कि ये किस केस में, तीनों में से किस केस में E F parallel to Q R आएगा, ये हमसे पूछ रहा है। तो बात ये है कि अगर आपको ये प्रूफ करना है कि E F parallel to Q R है, तो सबसे पहले ये हमें समझना पड़ेगा कि इन इस केस में, मतलब इस क्वेश्चन के अंदर जो हमें तीन, अ, कंडीशंस देखने को मिलती हैं, जैसे P E upon E Q, अगर ये होता है तो क्या होना चाहिए, P E upon E Q is equals to P F upon F R, तो P F upon F R ये होना चाहिए। या तो सेकंड की बात करें तो सेकंड आप ए बी सी डी लिख लीजिए, ए बी, बी आप क्या बोल सकते हैं कि या तो P E upon P Q, तो P E upon P Q ये होना चाहिए is equals to P F upon P R, तो P F upon P R ये होना चाहिए, ठीक है। अच्छा, थर्ड की बात करें यानी सी की, तो सी क्या होना चाहिए, आप ऐसे भी बोल सकते हैं कि P Q upon E Q, तो P Q upon E Q is equals to, आप ऐसा बोल सकते हैं कि P E upon, sorry, P Q, P Q upon E Q is equals to P R upon F R, P R, हाँ, P R upon F R, इनमें से कोई सी भी कंडीशन आनी चाहिए। अगर ये तीनों कंडीशंस हैं, अगर ये, अ, मतलब कि सेटिस्फाई होता है तो हम बोल देंगे कि ये पैरेलल है, ठीक है। ज़रा आप समझिए, और भी कंडीशंस हैं, हम देखते हैं क्वेश्चन के थ्रू। पहले क्वेश्चन में हमसे ये बोल रहा है, फर्स्ट क्वेश्चन की अगर बात करें तो यहाँ पे बोल रहा है कि P E is equals to three point nine. पहले क्वेश्चन पी ई ये हमको 3.9 सेंटीमीटर गिवन है।
ई क्यू, ई क्यू की वैल्यू दे रखी है थ्री सेंटीमीटर, हाँ जी ये भी ठीक है। पी एफ की वैल्यू थ्री पॉइंट सिक्स है, पी एफ की वैल्यू थ्री पॉइंट सिक्स दे रखा है, इतना centimetre. F R, F R की वैल्यू दे रखा है two point four centimetre, two point four centimetre ये दे रखा है। अब जरा समझिए यहाँ पे कि अब अगर ये दोनों पैरेलल होना है तो हम बोलेंगे कि इसका जो रेशियो है इसका और इसका, वो इसके रेशियो के बराबर होना चाहिए। मतलब P E upon E Q, हम इसी को यू यहाँ पे अप्लाई करते हैं, P E upon E Q. तो यहाँ से ज़रा देखिए पी ई, तो पी ई की वैल्यू थ्री पॉइंट नाइन है, आप पुट करिए three point nine upon E Q यानी थ्री, तो आप थ्री रखिए, is equals to P F three point six, three point six upon F R यानी टू पॉइंट फोर। ये जरा देखिए, तो इसको जब कट करेंगे तो थ्री वन ज़ा थ्री और थ्री थ्री ज़ा नाइन ये आएगा। इसको, इसको ऐसे हटा दीजिए, ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर और ट्वेल्व थ्री ज़ा आपका आएगा ये, अ, थर्टी सिक्स। तो इधर देखिए क्या आया है, इधर आपका आया है one point three upon one is equals to, जब इसे आप इसे कट करेंगे तो टू, अ, से अगर थ्री में डिवाइड करेंगे वन पॉइंट फाइव जाएगा, तो ये वन पॉइंट फाइव अपॉन वन आ गया। क्या ये दोनों रेशियो आपस में बराबर है? नहीं, मतलब P E upon E Q not equals to P F upon F R, यानी हम पहले वाले को बोलेंगे कि अगर ये कंडीशन गिवन है, मतलब अगर ये वैल्यू इनकी गिवन है तो इसका मतलब ये और ये दोनों पैरेलल नहीं है। तो फर्स्ट वाले में बोलेंगे कि, फर्स्ट वाले में आप ये बोल सकते हैं कि ई एफ नॉट पैरेलल, आप ऐसे बोल सकते हैं not parallel to Q R, पहले वाले में आप ये बोलेंगे। ठीक है, बात पल्ले पड़ी। चलिए जरा अब सेकंड की बात करते हैं, इसे हम हटाते हैं, सेकंड को देखते हैं। अ, ये भी जो है इसे भी डाटा भी हटा दें, इनको भी और इनको भी। हाँ जी, अगर हम सेकंड की बात करें तो पीई की वैल्यू फोर दिया है, पीई की वैल्यू फोर दिया है, क्यूई, क्यूई की वैल्यू दे रखा है आपका फोर पॉइंट फाइव, बिल्कुल।
पी एफ, पी एफ की वैल्यू दे रखा है आपका 8 सेंटीमीटर में सब है। आर एफ, आर एफ की वैल्यू दे रखा है 9 सेंटीमीटर, ठीक है। जरा पहले प्रूव, पहले ये देखें कि P E upon E Q कितना है। तो P E upon E Q, P E की वैल्यू कितनी है 4 और ई क्यू की वैल्यू कितनी दे रखी है आपकी 4.5, तो ये आ गया आपका 4.5, ठीक है। आप चाहें तो ऐसे ही रहने दीजिए क्योंकि कटने पीटने वाला है नहीं, लेकिन हाँ चाहें तो आप इसको पॉइंट हटाइए, ऊपर ये आ जाएगा। अब आप 5 से काटिए, फाइव एट जा फोर्टी, फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, यानी एट बाई नाइन ये आपका इस तरीके से आएगा, ठीक है। जरा अब आगे देखिए P F upon F R, तो P F upon F R is equals to P F की वैल्यू 8 है, एफ आर की वैल्यू 9 है। तो बाई द वे देखिए P E upon E Q की वैल्यू एट अपॉन नाइन है, P F upon F R की भी वैल्यू एट अपॉन नाइन है। तो हम ये बोलेंगे यहाँ पे इसका मतलब कि P E upon E Q is equals to है P F upon F R, मतलब ये दोनों का रेशियो आपस में बराबर है। मतलब हम ये बोलेंगे कि जो सेकेंड क्वेश्चन है इसमें ई एफ पैरेलल है क्यू आर के, क्योंकि ये कंडीशन को सेटिस्फाई कर रहा है, ठीक है। तो ये भी क्वेश्चन सॉल्व हो गया। चलिए अब इसके बाद हम बात करेंगे इसी में थर्ड वाले पार्ट की। देखते हैं कि थर्ड पार्ट अपने को क्या दिया गया है। यहाँ पे हमसे बोल रहा है कि पी क्यू, जो पी क्यू है यानी कि ये पूरी की पूरी वैल्यू, पी क्यू की वैल्यू अपने को दे रखी है one point two eight, one point two eight ये दे रखा है। आगे बोल रहा है कि P R, P R, P R, अच्छा ये पूरी, तो पी आर की जो वैल्यू दे रखी है वो 2.56 है, 2.56 ये सेंटीमीटर में है। पी ई, पी ई, तो पी ई की वैल्यू दे रखी है अपने को 0.18, तो 0.18, 0.18 सेंटीमीटर। फिर बोल रहा है आपका पी एफ की वैल्यू 0.36 है, पी एफ की वैल्यू 0.36 सेंटीमीटर ये गिवन है, ठीक है।
अब फिर से हमें देखना है कि ये पैरेलल है या नहीं है। इसके लिए हम क्या करने वाले हैं, फिर से आपको पता है कि आप यहाँ पे ये भी अप्लाई कर सकते हैं कि P E upon P Q, ऐसे भी, या आप चाहें तो P Q upon P E, आपकी जो मर्जी वो कर सकते हैं, क्योंकि हमें ये देखना है कि ये पैरेलल है कि नहीं है, तो ये कंडीशन से आप इनको रख सकते हैं। तो आप चाहें तो ये रख लीजिए P E upon P Q, P E upon P Q, तो हम इसी से सॉल्व कर देते हैं, ठीक है। P E upon P Q, तो P E upon P Q, P E की वैल्यू कितनी दे रखी है, 0.18, तो 0.18 अपॉन पी क्यू की वैल्यू 1.28 है, 1.28 ये दे रखा है, ठीक है। चलिए अब इसे कट करते हैं, दो डिजिट पे क्या है, पॉइंट है, हटाइए, यहाँ से भी दो डिजिट पे है, हटाइए, ठीक है। तो ये आपका आ गया 18 अपॉन 128, ठीक है। अगर 9 से इसको कट किया जाए तो क्या 9 से कटेगा? नहीं, 18 से भी नहीं कटेगा और आपका 9 से भी नहीं कटने वाला है, तो हम 2 से कट करते हैं, 2 नाइन जा 18, 2 6 और ये 4, ऐसा आ गया, यानी ये आएगा नाइन बाई सिक्सटी फोर, ये आ जाएगा, ठीक है। अब P F upon P R देखिए, तो P F upon P R ये देखिए। अच्छा, पी एफ की वैल्यू कितनी है, तो पी एफ की वैल्यू है zero point three six, zero point three six. अच्छा, पी आर, जो पी आर है उसकी वैल्यू है two point five six, two point five six ऐसा दे रखा है। दो डिजिट पे पॉइंट है, यहाँ से और यहाँ से हटा दीजिए, ठीक है। जरा अब इसको काटिए अब 4 से, तो 4 नाइन जा थर्टी सिक्स, ठीक है। अब यहाँ काटिए, 4 सिक्स जा ट्वेंटी फोर और फोर फोर जा, फोर फोर जा सिक्सटीन, ये आ जाएगा, यानी ये आ गया नाइन बाई सिक्सटी फोर। तो देखिए यहाँ पे P E upon P Q और P F upon P R दोनों की वैल्यू आपको क्या दे रखी है, nine upon sixty four, nine by sixty four. तो आप यहाँ से क्या बोलने वाले हैं, आप ये बोलने वाले हैं, इसका मतलब P E upon P Q और P F upon P R का रेशियो आपस में बराबर है। मतलब आप थर्ड वाले में भी बोल सकते हैं कि E F parallel to Q R है। तो इस क्वेश्चन के अंदर दो पैरेलल थे और एक पैरेलल नहीं है, और इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाएगा, ठीक है। चलिए, अगर सेकंड क्वेश्चन आपको समझ में आ गया तो अब थर्ड की बात करते हैं। अगर आपको कोई डाउट है तो ज़रा एक बार देखिए।
चलिए, अगर आपने देख लिया तो अब हम थर्ड क्वेश्चन की बात करेंगे यहाँ पे। चलिए जरा थर्ड को देखिए। थर्ड क्वेश्चन में दिया गया है कि इन फिगर, हाँ हाँ जी देखिए, बोला ये गया है कि इन फिगर 6.18, मतलब फोटो जो आपको दिख रहा है उस फोटो के बारे में बात कर रहा है। If L M parallel to C B, L M parallel to C B है and L N parallel to C D ये है। बोल रहा है कि आप प्रूफ करिए कि A M upon A B, A M upon A B बराबर A N upon A D होगा, ये प्रूफ करना है। तो फोटो तो आपने देख लिया, ज़रा फिर से देखिए, फोटो हम फिर से बना रहे हैं। ये रहा, कुछ ऐसा ही ये बनाया गया है। अच्छा, थोड़ा फोटो इधर हो गया ना, ये आपका कुछ ये, चलिए हाँ जी ठीक है, आप समझ लीजिएगा। ये कुछ ऐसे दिया गया है कि ये आपका ये रहा और ये आपका ये रहा, ठीक है, मतलब ये ऐसा बनाया गया है। हाँ जी, नामकरण कर दें, ए बी सी डी, यहाँ पे आपका एल एम और ये आपका एन दे रखा है। हाँ जी, और इसमें क्या दे रखा है तो हम, अ, गिवन डाटा के हिसाब से देखें तो गिवन क्या क्या है। गिवन यहाँ पे ये है कि L M, L M parallel, L M parallel to B C या C B, C B, L M parallel to C B ये दिया गया है। और दूसरी बात एक और दी गई है यहाँ पे, यहाँ पे ये बोला गया है कि L N parallel to C D, L N parallel to C D ये बोला गया है, ठीक है। अच्छा, हमको प्रूफ क्या करना है, तो प्रूफ करना है, प्रूफ दैट ये लिखा है ए एम Upon A M upon A B is equals to A N upon A D. ये हमको प्रूफ करना है, ठीक है। जरा समझिए इसको कैसे प्रूफ किया जाएगा। तो देखिए टफ क्वेश्चन नहीं है, ये बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, बस आपको इसे अच्छे से देखना है। हमसे बोल रहा है ये कि L M parallel to C B है, मतलब L M parallel to C B है। हम इस वाले Triangle की बात कर लेते हैं। हम बात करेंगे Triangle ए बी सी की, ए बी सी। तो हम यहाँ पे लिखने वाले हैं कि इन Triangle ए बी सी, अच्छा दे क्या रखा है कि L M parallel to C B, तो L M parallel to C B ये दे रखा है अपने को। अच्छा हमको प्रूफ क्या करना है उसको देखिए, A M, A M upon A B, A M upon A B की बात कर रहा है। तो उसी तरीके से हम इस Triangle में भी बात करेंगे इसी के हिसाब से, इसी के अकॉर्डिंग। तो हम बोल रहे हैं कि अगर Triangle ए बी सी की बात है और L M parallel to B C या सी बी है, तो हम ऐसा बोल सकते हैं ना कि अगर ये, ये और ये पैरेलल हैं तो हम ऐसा बोल सकते हैं A M upon A B. हाँ बिल्कुल बोल सकते हैं। तो A M upon A B is equals to, अब देखिए आपने लिया ए एम तो आपको लेना पड़ेगा ए एल, तो आप लेंगे ए एल अपॉन, आपने फिर लिखा ए बी तो आपको लेना पड़ेगा ए सी, तो नीचे आप लिखेंगे ए सी। तो आपको ध्यान ये रखना है कि अगर देखिए हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे, ये जो प्रूफ करना है उसके बेस पे, तो अगर हमसे बोल रहा है कि आपको A M upon A B proof करना है, तो आपको यहाँ पे भी उसी के हिसाब से अगर ये दोनों पैरेलल हैं तो आपको उसी के अकॉर्डिंग लेना चाहिए कि A M upon A B, तो फिर क्या हो जाएगा A L upon A C, ऐसा हो जाएगा, हमने पीछे देखा ही है। अब हम बात करेंगे इन Triangle, अब ए डी सी में, ए डी सी, अब इस Triangle में जब बात करेंगे तो अच्छा हमको गिवन क्या है कि L N parallel to C D, तो हम लिखेंगे L N parallel to C D, ऐसा गिवन है। तो जब ऐसा गिवन है तो इधर जरा देखिए A N upon A D की बात कर रहा है, A N upon A D की बात कर रहा है, उसी के हिसाब से लेंगे। जब ये दोनों पैरेलल होते हैं तो हम ऐसा ले सकते हैं, हमें ये पता है, तो हम बोलेंगे A N upon A D, तो A N upon A D is equals to, आपने A N upon A D अगर लिया है तो आपको A L upon A C लेना पड़ेगा, तो लेंगे A sorry A L upon ए सी, इसको फर्स्ट इक्वेशन मानिए और इसको सेकेंड मान लीजिए। जरा आप देखिए A L upon A C, A L upon A C दोनों में दिख रहा है। आप ऐसा बोल दीजिए कि पुट इन फर्स्ट, पुट इसको आप पहले वाले में पुट कर दीजिए, यानी A L upon A C के प्लेस पे आप A N upon A D proof कर, पुट कर दीजिए। तो जब इसे इसके प्लेस पे पुट करेंगे तो क्या देखने को मिलेगा, अब हमें ये देखने को मिलेगा, यहीं पे हम लिख, यहीं पे लिख देते हैं। तो देखिए हमें क्या देखने को मिलेगा यहाँ से कि अगर इसकी जगह ये रखेंगे तो A M upon A B, तो हम लिखेंगे A M upon A B is equals to A L upon A C, A L upon A C की जगह A N upon A D रख सकते हैं, तो A N upon A D, ठीक है। और यही हमें बाय द वे प्रूफ करना था। तो प्रूफ करना क्या होता है उस चीज़ के ऊपर अभी एक बार आपको कंसंट्रेट करना पड़ेगा, तब जाके आपकी प्रूविंग अच्छे से हो पाएगी। पहले आप इसमें देखेंगे क्वेश्चन पढ़ते वक्त कि हमें पूछा क्या है, हमसे पूछा क्या है, उसी के हिसाब से अगर क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो आपसे क्वेश्चन इजी वे में सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। चलिए तो थर्ड क्वेश्चन आपको समझ में आ गया। अब बात करेंगे हम फोर्थ क्वेश्चन में, ठीक है। फोर्थ क्वेश्चन भी प्रूफ ही करना है, लेकिन वो भी इसी की तरह इजी है, वो टफ बिल्कुल नहीं है। देखिए आपको अगर हम Triangle Chapter की बात करें तो हम शुरुआत में ही हमने बोल दिया था कि इसमें आपको पेशेंस के साथ काम करना पड़ेगा और आपको इस चैप्टर के अंदर प्रैक्टिस करनी बहुत ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप प्रैक्टिस करते हैं तो आपसे ये चैप्टर इजी वे में हो जाएगा और क्वेश्चन एग्जाम में आएगा तो सॉल्व हो जाएगा, अदरवाइज इस चैप्टर के अंदर बहुत दिक्कत हो सकती है, ठीक है। चलिए अब हम बात करते हैं फोर्थ नंबर के क्वेश्चन की। जरा समझते हैं कि फोर्थ नंबर का क्वेश्चन दिया क्या गया है। तो आप बोर्ड स्क्रीन पे देख सकते हैं, बोल रहा है कि in figure 6.19 D E parallel to A C and D F parallel to A E, तो आपको प्रूफ करना है कि B F upon F E is equals to B E upon E C, ये हमें प्रूफ करना है। तो जरा फोटो देखिए, तो फोटो यहाँ देखिए क्या दिया गया है। फोटो हम इसी साइड बना देते हैं इस बार, ये कुछ ऐसा, हाँ जी, ये आपका यहाँ से ऐसा, हाँ ये है, इसको थोड़ा और बड़ा कर लेते हैं। फिर यहाँ से सी को मिला दिया है, ठीक है, एक बीच में डी ले लिया है और वो बोल रहा है कि ये कुछ ऐसा है, हाँ जी, और एक ए से ई, सॉरी थोड़ा पैरेलल इसको बनाना है ढंग से, तो हम ऐसे ड्रॉ कर दें। अरे भैया बन जा बन जा, चलिए हो गया। हाँ जी चलिए ठीक है, वो देखते हैं। फिर ये आपको यहाँ से ऐसे मिला देना है। हम्म, ये फोटो बन गया। फोटो टफ नहीं, बहुत इजी है। ये ए आपका दिया है, ये आपका बी है, ये आपका सी, डी, ई और ये एफ है। जरा अब आप ध्यान से समझिएगा, हमको गिवन क्या है, तो गिवन हमें ये है D E parallel to A C. अब यहाँ समझिए, जो डी ई है वो ए सी के पैरेलल है, ठीक है। हम फोटो इसमें अलग-अलग बना के भी सॉल्व करेंगे, हम ये समझेंगे इस क्वेश्चन को अच्छे से। एंड बोल रहा है ये भी कि जो डी एफ है वो पैरेलल है ए ई के, जो डी एफ है वो पैरेलल है ए ई के, ठीक है, ऐसा दिया गया है। अच्छा, हमको प्रूफ क्या करना है, हमको प्रूफ करना है proof that B F upon E F is equals to B E upon E C, ये हमें प्रूफ करना है, ठीक है। चलिए इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे जरा अब वो देखिए। D E parallel to A C है, सबसे पहले इसी के बेस पे देखेंगे। D E parallel to A C है, मतलब अगर हम देखें यहाँ पे तो फोटो एक नया बना लेते हैं, इस फोटो के थ्रू आपको बात ज़्यादा समझ में आएगी, तो थोड़ा छोटा ही फोटो बनाएंगे, ये रहा, ठीक है। अच्छा, डी ई पैरेलल ए सी, यहाँ पे ए है, यहाँ सी है, यहाँ बी है, ये देखिए ए सी के पैरेलल ये आपको डी ई दे रखा है, ऐसा बोल रहा है कि ये जो डी ई है वो ए सी के पैरेलल है, ऐसा बोल रहा है, ठीक है। अच्छा, जब ये ऐसा बोल रहा है तो हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, प्रूफ करने के हिसाब से देखिए B F upon E F, तो बी सॉरी बी एफ नहीं दिया है, तो B F upon E F ऐसा कुछ नहीं दिया। दूसरी तरफ देखें B E upon E C, B E upon E C ये दे रखा है, ठीक है। मतलब यहाँ से देखिए ये दे रखा है कि B E upon E C, तो आप क्वेश्चन में भी एक बार देखेंगे कि प्रूफ क्या करना है, उसके बाद यहाँ पे फिर देखिए तो B E upon E C ये हमको प्रूफ करना था, तो हम उसी के हिसाब से बात करते हैं कि जब D E parallel to D E parallel to A C दे रखा है तो हम क्या-क्या बोल सकते हैं। देखिए हम बोलने को तीन चीज़ें बोले थे। हम बोले थे ये कि B D upon D A ले लीजिए, B D upon B A ले लीजिए, या फिर आप ले लीजिए B A upon D A ले लीजिए। तो हम बहुत सारी चीज़ें ले सकते हैं, लेकिन ऐसा तो होगा नहीं कि हम एग्जाम के टाइम चेक करने बैठे, ऐसा तो नहीं करना है। हमें ऐसा करना है कि जो प्रूफ करना है हम वहीं पहुँचे, ठीक है, मतलब सीधे चिड़िया के आंख में। तो फिर उसके लिए क्या करना पड़ेगा, जो प्रूफ करना है उसकी हेल्प आप लीजिए। B E upon E C की बात कर रहे हैं आप, उसी के हिसाब से देखिए। आपने देखा कि D E parallel to A C है, मतलब D E parallel to A C है, तो आप ऐसा बोल सकते हैं कि B E upon E C, तो हम लिखेंगे B E upon E C, B E upon E C, तो क्या लिखेंगे B D upon D A is equals to B D upon D A, आप ये बोलेंगे, ये फर्स्ट इक्वेशन हो गई, ठीक है। अब आगे बात समझिए, पहली बात तो हो गई, दूसरी बात आप क्या देखिए क्या दिया है, D F parallel to A E, तो D F parallel to A E मतलब अब हम ये नया Triangle बनाएंगे, ठीक है। तो जरा यहाँ पे ये Triangle बनाइए, ये कुछ आपका ऐसे दिया गया है, हाँ जी। अब हमसे बोल रहा है कि डी एफ, तो डी एफ तो ये ले लीजिए आप, अच्छा ये आपका क्या है, D F parallel to A A E, तो ये आप ले लीजिए, ये ए और ये ई और यहाँ से ये आपका बी, ये है। अब हमको डी एफ देखना है, तो डी एफ तो ये मान लीजिए ये कोई है डी और ये है आपका एफ, ऐसा ही करना पड़ेगा आपको, आपने कर दिया, हो गया। अब जरा यहाँ समझिए, प्रूफ यहाँ पे जो भी करना है उसी के अकॉर्डिंग देखेंगे। अब हमें दिया क्या गया है कि D F parallel to A E, तो देखिए D F parallel to A E ये गिवन है, तो जब D F parallel to A E given है तो अब यहाँ फिर से आइए B F upon E F, तो B F upon E F या एफ ई आप बोल सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, आप ऐसा लिख सकते हैं। तो ऐसे ही चलिए, जो यहाँ गिवन है उसी के हिसाब से चलिए। तो B F upon F E लिखेंगे, तो B F upon F E is equals to B F upon F E is equals to B D upon D A. तो आप यहाँ से लिखेंगे B D upon D A और ये हमारी हो गई सेकेंड इक्वेशन, ठीक है। अच्छा, सेकेंड इक्वेशन फर्स्ट इक्वेशन जरा दोनों में देखिए तो कुछ कॉमन दिख रहा है क्या? तो ये B D upon D A और यहाँ पे भी B D upon D A, तो आप ये बोल देंगे put in first, put in first, या आप ऐसा बोल सकते हैं कि बाई फर्स्ट एंड सेकेंड या पुट इन फर्स्ट। तो जब इसके प्लेस पे ये पुट करेंगे, यहाँ पे ये पुट करेंगे इसके प्लेस पे, तो क्या देखने को मिलेगा कि B E upon E C, तो यहाँ से देखने को मिलेगा B E upon E C, B E upon E C और B D upon D A, B D upon D A के प्लेस पे B A, B F upon F E, तो B F upon F E आप रखेंगे, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे ई एफ लिखा है तो आप इसको ई एफ लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेंथ की ही तो बात है, तो आप ई एफ लिख सकते हैं और इस तरीके से ये प्रूफ हो गया। तो आप ऐसा बोल सकते हैं हेंस प्रूव्ड। तो ये हमने क्या कर लिया, प्रूफ कर लिया, ठीक है। तो ये, अ, फोर्थ क्वेश्चन था और फोर्थ क्वेश्चन भी आपने देखा कि उतना टफ नहीं है, इजी क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखिए हम आगे बात करने वाले हैं फिफ्थ नंबर के क्वेश्चन की, ठीक है। तो यहाँ पे एक ऐसा काम करते हैं अपन कि फिफ्थ क्वेश्चन को हम, अ, नेक्स्ट वीडियो में करते हैं, ठीक है। तो फोर तक ही हम इसको रहने देते हैं आज के लिए। तो हम इसके आगे वाली वीडियो में इसके आगे का पोर्शन कवर करेंगे, ठीक है। तो फिर अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो आप लाइक और शेयर ज़रूर करिए, ठीक है। और अगर आपको कोई दिक्कत होती है तो comment box में अपना कमेंट डाल दीजिए, उसका आंसर आपको मिल जाएगा। और हाँ, तो सभा यहीं समाप्त करते हैं और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो थैंक यू।